हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Asifa. Welcome back to Asifa Kouser's cooking. आज मैं लेकर आई हूँ बेंगलोर की एक बहुत ही फेमस रेसिपी जिसका नाम है chilli dal aur kofte ka salan. Karnataka की लोकल लैंग्वेज में इसे औरेकाई कहते हैं और इंग्लिश में इसे लीमा बीन्स कहते हैं। जब आप औरेकाई या फिर जो Ballar की फली है उसका और kofte ka salan बनाएंगे तो इसका कॉम्बिनेशन इतना मज़ेदार होता है, मैं क्या बताऊं। जब आप इसे टेस्ट करेंगे तभी आपको पता चलेगा ये कितनी मज़ेदार होती है। यहाँ साउथ इंडिया में हर घर में बनती है और ख़ास तौर पर जब औरेकाई या फिर बल्लर फली का जो सीज़न होता है, हर घर में आपको हर तरह की डिश में आपको Ballar की फली मिलेगी, Ballar ki kadhi मिलेगी, बल्लर गोश्त का सालन मिलेगा, Ballar की खिचड़ी मिलेगी, वैरायटीज़ ऑफ डिशेस इससे तैयार होती हैं। तो फिर चलिए आज हम बनाते हैं chilli dal aur kofte का बेहद ही मज़ेदार सालन। आप पहली बार वीडियो पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दी गई बेल को प्रेस कर लीजिए। तो इसे बनाने के लिए हमें कुछ तैयारी करनी होगी। तो सबसे पहले मैंने आधा केजी यहाँ पर Ballar की फली ली थी, उसे छील कर रख लिया है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से मैंने Ballar की फली से दाने निकाले हैं। इसे chilli dal क्यों कहते हैं, वीडियो आप देखते जाइए, मैं आगे बताती जाऊंगी कि इसे chilli dal क्यों कहते हैं। अब इसे पकाने के लिए मैं यहाँ पर एक कुकर में थोड़ा सा पानी डाल दिया है। ये Ballar की फली के बीज मैंने डाल दिए हैं, थोड़ा सा नमक डाल दिया है। प्रेशर का लिड लगाकर मैं यहाँ पर दो सीटियाँ ले रही हूँ। इसे हम उबाल लेंगे। जब तक इसकी सीटियाँ आती हैं तो दूसरी तैयारी हम कर लेंगे। उसके लिए हमें मसाला बनाना है। तो सबसे पहले मैंने आधा नारियल लिया है, कच्चा नारियल, और थोड़ी सी मैंने धनिया पत्ती ली है, थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें। अब हम इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसी दौरान हमारे कुकर ने सीटियाँ भी बजानी शुरू कर दी हैं। तो यहाँ पर मैंने मसाला भी तैयार करके रख लिया है। तो देख सकते हैं इसे स्मूथ सा मैंने पेस्ट बनाकर रख लिया है। मसाले को निकालेंगे और उसी जार में मैंने छः से सात छोटे टमाटर लिए हैं, उसे अब हम प्यूरी बना लेंगे। आप बड़े टमाटर ले रहे हैं तो चार ले सकते हैं, मेरे छोटे थे तो मैंने छः से सात लिए हैं। अब यहाँ पर ये फली भी अच्छे से उबल गई है, तो देख सकते हैं इसका छिलका फली से अलग हो रहा है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अगर आपके घर में कोई है तो आप ये दाल उन्हें दे दीजिए जब तक वो छिलका इसका उतार कर देंगे। जब तक वो छिलका उतारेंगे तो हम इसके आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो आगे की तैयारी के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सी जार लिया है और उसमें मैं शामिल कर रही हूँ 300 ग्राम कीमा। ये कीमा हाथ का मारा हुआ कीमा है, तो इसलिए हमें इसे मिक्सी में और एक बार पीसना बहुत ज़रूरी है, वरना हमारे कोफ्ते टूट जाएंगे। तो ये अब डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ती, तीन हरी मिर्चें ली हैं, एक प्याज ली है मीडियम साइज़ की, उसे मोटा मोटा ही काट लिया है, उसे भी हम इसमें डालेंगे। उसके बाद इसमें हमें शामिल करना है कुछ सूखे मसाले, हल्दी वन फोर टी स्पून, वन टीस्पून मैंने धनिया लिया है, वन फोर टी स्पून गरम मसाला लिया है, वन टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, वन टीस्पून मैंने यहाँ पर ज़ीरा लिया है। इन सबको इसमें हम डालेंगे। उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। बहुत बारीक हमें इसमें पीसना है। मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डालना भूल गई थी, तो उसे भी मैंने इसे डालकर अच्छे से पीस लिया है। यहाँ पर मैंने किसी तरह का भी दाल या बेसन का इस्तेमाल नहीं किया है। तो अब हम एक पतीला लेंगे। पतीले में मैं तेल डाल रही हूँ। तेल को हम थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक पतली पतली कटी हुई प्याज। जब तक ये प्याज हमारी हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती तब तक हम इसके कोफ्ते तैयार कर लेंगे। तो कोफ्ते बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी में हाथ को डिप कर लिया है और मीडियम, छोटे, बड़े, जिस तरह के भी, जिस साइज़ के भी कोफ्ते आपको बनाने हैं आप बनाते जाइए। और ध्यान रखिए यहाँ पर हमने प्याज भी फ्राई होने के लिए रख दिया है, वहाँ भी हम देखते रहेंगे कहीं प्याज हमारी जल तो नहीं रही है। तो इस तरह से मैंने मीडियम साइज़ के कोफ्ते बना लिए हैं। अब हमारी यहाँ प्याज भी हल्की सी गोल्डन ब्राउन होने लगी है, हम इसे थोड़ा सा हिला लेंगे। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे हम अच्छे से एक मिनट तक भूनेंगे ताकि इसका जो भी कच्चापन है इसमें से निकल जाए। उसके बाद इसमें मैं शामिल कर रही हूँ टमाटर प्यूरी जो हमने पहले ही पीस कर रखी थी। टमाटर प्यूरी डालने के बाद इसे हम फिर से एक मिनट तक इसे पका लेंगे। उसके बाद जो हमने नारियल का मसाला बना कर रखा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद इसे एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद अब यहाँ पर वन फोर टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। मैं यहाँ पर टू टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तीखे के लिए वन टीस्पून यहाँ पर दूसरी लाल मिर्च का इस्तेमाल कर दिया है मैंने। इसे सब डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स होने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हमें उतना डालना है जितना थिक या पतली हमें ग्रेवी चाहिए। तो जो हमने ये बीन्स या जो बल्लर फली है उबाल कर रखे थे वही पानी मैंने इसमें शामिल कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये अभी ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, तो थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है और टेस्ट के हिसाब से मैंने इसमें नमक भी शामिल कर लिया है। तो अब मुझे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी परफेक्ट लग रही है। अब हम इसे ढककर इसमें एक अच्छा सा उबाल आने तक हम इसे पका लेंगे। तो इसमें अच्छा सा उबाल आ रहा है। तो अब हम इसमें जो हमने कोफ्ते बनाकर रखे हैं वो हम इसमें डालते जाएंगे। कोफ्ते डालने के बाद इसे हमें एक से दो मिनट तक हिलाना नहीं है। तो दो मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कोफ्ते अच्छे से पक गए हैं और ये टूट भी नहीं रहे हैं। उसके बाद इसमें जो हमने दाल को उबाल लिया था उसके छिलके उतार लिए हैं। मेरी भाभी और मेरी अम्मी ने इसके छिलके उतार कर दिए हैं, तो उसे मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून मीट मसाला। यहाँ पर मैं एवरेस्ट का मीट मसाला इस्तेमाल कर रही हूँ। आप है आपके पास तो आप इसे ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट और भी अच्छा आ जाएगा। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से पकने के लिए रख देते हैं। तो आप देखिए अभी से ये कितना मज़ेदार लग रहा है। कोफ्ते भी कहीं से भी नहीं टूटे हैं। मैंने कुछ भी नहीं इसमें दाल ऐड की है, ना तो मैंने इसमें बेसन ऐड किया है, ना तो किसी तरह का पाउडर मैंने ऐड किया है। अब इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसे ढककर पाँच से दस मिनट तक पकने के लिए रख देते हैं। पाँच से दस मिनट के बाद ये बेहद खुशबूदार कोफ्ता और छिली दाल की करी बनकर तैयार है। ऊपर से मैंने धनिया पत्ता डाल दिया है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार ये बना हुआ है। तो अब बारी आती है इसे सर्व करने की।
तो देखिए, मुंह में पानी लाने वाला chilli dal aur kofte ka salan या फिर कोफ्ते की करी परफेक्टली बनकर तैयार है। इसमें नमक, मिर्च, खट्टा सब कुछ बहुत ही परफेक्ट तरीके से डाला हुआ था, बहुत मज़ेदार बनी थी। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो फिर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और आप भी इसे अपने घर में बनाकर हमें अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। बहुत ही मज़ेदार ये बनी है। आप इसे चावल, रोटी या फिर रागी बॉल के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ फिर से मिलती हूँ। तब तक के लिए thank you for watching my channel.